नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Yogendra Sahu Online Classes में। तो आज के क्लास में हम देखने वाले हैं Science के Top 30 MCQ। ये आपके आगामी प्रयोगशाला परिचालक के लिए बहुत ही यूजफुल रहेगा क्योंकि उसमें 60 नंबर का सामान्य विज्ञान आने वाला है। सामान्य विज्ञान में बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री सभी से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आज हम लोग जो 30 MCQ करने वाले हैं उसमें Bio के भी क्वेश्चन होंगे, केमिस्ट्री के भी क्वेश्चन होंगे और फिजिक्स के भी क्वेश्चन होंगे। तो बिना देरी के आज का क्लास स्टार्ट करते हैं, ठीक है। हमारा पहला क्वेश्चन है, सेल का नाम, सेल नाम किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? ये ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है कि सेल की खोज किसने की थी, फ्लेमिंग, ल्यूवेनहॉक, रॉबर्ट हुक या फिर ब्राउन। तो सेल की खोज, खोज की थी रॉबर्ट हुक ने। किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने, ठीक है। सेल क्या होता है? तो सेल शरीर की सबसे छोटी संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई होती है, ठीक है। सेल, सेल से ही, सेल को बोलते हैं कोशिका। सेल से मिलकर बनता है क्या? ऊतक, ठीक है। सेल से मिलकर क्या बनता है? ऊतक। इसको एक लाइन में लिखते हैं पहले, देखो सेल, सेल से मिलकर बनता है ऊतक, ठीक है, टिश्यू। अब टिश्यू से मिलकर बनता है ऑर्गन, हमारा अंग। फिर उससे मिलकर बनता है तंत्र, ठीक है। उसके बाद मिलकर बनता है हमारा ह्यूमन बॉडी या मानव शरीर, ठीक है। तो देखिए हमारा शरीर कैसे कैसे बन रहा है। सेल, सेल से बन रहा है ऊतक, ऊतक से बन रहा है फिर ऑर्गन, अंग, उसके बाद बन रहा है क्या? तंत्र, उसके बाद क्या बन रहा है हमारा ह्यूमन बॉडी। तो इसकी खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने। तो रॉबर्ट हुक ने जब सेल की खोज की थी तो उन्होंने सबसे पहले डेड सेल खोजा था। क्या खोजा था? Dead cell. अब देखो यहाँ एक और नाम है ल्यूवेनहॉक। तो ल्यूवेनहॉक का नाम सुने हो? इन्होंने किसकी खोज की थी? इसको महिला सुपरवाइजर के टाइम में पढ़ाई थी, याद आ रहा है? बैक्टीरिया। किसकी खोज? बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? ल्यूवेनहॉक ने। तो केवल 30 MCQ नहीं है ये, अंदर में और भी प्रश्न और उत्तर छुपे हुए हैं, ठीक है। तो ल्यूवेनहॉक ने किसकी खोज की थी? बैक्टीरिया की। जब उस टाइम बैक्टीरिया से होने वाले रोग, वायरस से होने वाले रोग पढ़ रहे थे तब बताई थी ना। हम्म।
दूसरा प्रश्न है, रक्त समूह का आविष्कारक कौन है? ठीक है, मतलब रक्त समूह के खोजकर्ता कौन है या आविष्कारकर्ता कौन है? Landsteiner, William Harvey, Robert Koch या लुइस पाश्चर। तो किसने खोजा था? लैंडस्टीनर ने। किसने? लैंडस्टीनर ने। सबको अपना अपना ब्लड ग्रुप पता है? क्यों नहीं पता? ठीक है, पता करके रखना। तीसरा प्रश्न है हमारा, मनुष्य की त्वचा सबसे मोटी होती है, हथेली पर, तलवे पर, धड़ पर या सिर पर? तो सबसे मोटा कहाँ पर होता है? तलवे पर। सबसे मोटा चमड़ी कहाँ पर होगा? कौन बोल रहा था हथेली? देखो, अच्छा ऐसा थोड़ी ना है। ठीक है, तो सबसे मोटी चमड़ी कहाँ पे? मोटी त्वचा कहाँ पे? तलवे पर। मोटापा निम्न में से किसकी अधिकता के कारण होता है? शर्करा, वसा ऊतक, सुक्रोज या फिर ग्लूकोज? मोटापा किसके कारण होता है? वसा, वसा ऊतक के कारण। ठीक है, जो फैट होता है वो हमारे स्किन के नीचे क्या हो जाता है? जमा हो जाता है, इसीलिए क्या होता है फिर वो मोटापा का रूप ले लेता है। ठीक है, तो फैट ही है किसका कारण? मोटापे के कारण। किसका कारण? मोटापे के कारण। ग्लूकोज से हमको इंस्टेंट एनर्जी मिलता है। ठीक, गुण सूत्र में होते हैं डीएनए और लिपिड, आरएनए और एमिनो एसिड, डीएनए और प्रोटीन। ऑप्शन डी है आरएनए और शुगर। तो गुण सूत्र में क्या क्या होता है? डीएनए और प्रोटीन होता है। गुण सूत्र में क्या होता है? डीएनए और प्रोटीन होता है। गुण सूत्र क्या होता है, कौन बताएगा? हाँ, हमारे मानव शरीर में टोटल तेईस जोड़ी, तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं। तो तेईस जोड़ी मतलब कितना? 46। कितना? 46। लेकिन इसमें जो 22 जोड़ी है वो सेम होते हैं। ठीक है, मतलब जो 44 है वो क्या होता है? सेम होता है। लेकिन लास्ट का जो जोड़ी होता है वो क्या होता है? लिंग निर्धारण वाला होता है। ठीक है, अगर 44 प्लस एक्स एक्स रहा तो वो क्या होता है? लड़की। ठीक, और 44 प्लस एक्स वाई रहता है तो लड़का। ठीक है, तो ये जो लास्ट वाला गुणसूत्र है वही क्या है? लिंग निर्धारण गुणसूत्र है। क्वेश्चन ऐसा आएगा, मानव शरीर में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो अगर ये वाला संख्या आया तो कितना? 46, लेकिन वो जोड़ी में अगर पूछेगा तो कितना जोड़ी? तेईस जोड़ी। कितना जोड़ी? तेईस जोड़ी। ठीक है। प्लाज्मा में जल का प्रतिशत होता है साठ परसेंट, सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट या नब्बे परसेंट। प्लाज्मा में जल परसेंट क्या होता है? नब्बे परसेंट। कितना परसेंट? नब्बे परसेंट। अब प्लाज्मा क्या होता है? प्लाज्मा रक्त का ही तरल भाग होता है। किसका? रक्त का। रक्त में प्लाज्मा पचपन से साठ परसेंट तक पाया जाता है। ठीक है, हमारा जो ब्लड होता है उसमें प्लाज्मा पचपन से साठ परसेंट तक पाया जाता है, बाकी से में फिर आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स ये पाए जाते हैं, है कि नहीं? ठीक है, लेकिन अब जब प्लाज्मा में ही देखें, ये तो खुद रक्त का कौन कितना भाग है? लगभग साठ परसेंट, लेकिन प्लाज्मा खुद में कि-, कितना है? नब्बे परसेंट जल है वो। ठीक है, तो प्लाज्मा में कितने परसेंट जल? नब-, नब्बे परसेंट। नवजात शिशुओं में हड्डी की, हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है? दो सौ, दो सौ, दो सौ छह, तीन सौ या तीन सौ पचास? गलत, तीन सौ। मैं क्या बोली? नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या, तो नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या तीन सौ होती है, जबकि जो वयस्क शरीर वाले हो जाते हैं ना, जैसे हम लोग, तो हमारे में हड्डियों की संख्या दो सौ छह। ठीक है, ये उस टाइम टुकड़े टुकड़े में रहता है, फिर बाद में वो फिर जुड़ते जाता है, तो फिर कितना लास्ट में हो जाता है? दो सौ छह। जब बच्चा रहेगा तो तीन सौ। तो दोनों में कंफ्यूजन नहीं है ना? तीन सौ जब बच्चे रहेंगे तो, ऐसा नहीं कि जब बड़े हो जाएंगे तो ज्यादा हड्डी, ऐसा नहीं, बड़े हो जाओगे तो कम, बच्चे रहेंगे तो ज्यादा। कितना? तीन सौ। ऑप्शन डी मैं यहाँ लिख दे रही हूँ। ठीक है, आप सभी के लिए जानकारी, अगर आपको प्रयोगशाला परिचालक का तैयारी करना है तो आप Yogendra Sahu classes app download करके वहां से प्रयोगशाला परिचालक का कोर्स परचेस कर सकते हैं, और इसके साथ ही उसका Test Series भी लॉन्च किया गया है, तो आप टेस्ट दिला के अपनी तैयारी बेहतर आंक सकते हैं। ठीक है, अब आठवां प्रश्न क्या हमारा, निम्न रक्त वर्ग सार्वत्रिक दाता होता है। क्या बोल रहा है? सार्वत्रिक दाता मतलब जो सभी को दे सकता है। तो O negative. O negative क्या होता है? वो सर्वाधिक, सार्वत्रिक दाता होता है, मतलब वो हर ब्लड ग्रुप वाले को क्या दे सकता है? ब्लड दे सकता है। लेकिन जब उसकी लेने की बारी आती है ना, तो वो केवल और केवल अपने समूह वाले से ही लेगा, ठीक है। ओ वाला इसको भी दे सकता है, इसको भी दे सकता है, इसको भी दे सकता है, लेकिन जब उसकी खुद की लेने की बारी आती है तो वो केवल केवल किससे लेगा? अपने ही समूह वाले से लेगा, ओ नेगेटिव से। लेकिन जस्ट अपोजिट ये ए बी होता है। ये क्या होता है? सर्वात्रिक ग्राही होता है। ये इस, इससे भी ले लेगा, ओ नेगेटिव से ले लेगा, ए से भी ले लेगा, बट देगा किसको? अपने वाले को, ठीक है। समझ में आया? वो सभी को दे सकता है लेकिन ले नहीं सकता, और ए बी सभी से ले सकता है लेकिन दे नहीं सकता, देगा केवल अपने समूह वाले को। तो यहाँ तक क्लियर है? अब इंसुलिन उत्पादित होता है, इंसुलिन कहाँ से उत्पादित होता है? पीयूष ग्रंथि से, पित्ताशय से, आंत द्वारा या पेनक्रियाज द्वारा? तो पेनक्रियाज द्वारा, जिसको क्या बोलते हैं? अग्नाशय, ठीक है, अग्नाशय से, ठीक है। पेनक्रियाज में क्या रिलीज होता है? Insulin hormone. इंसुलिन हार्मोन क्या करता है? ये रक्त में शर्करा की मात्रा, शुगर की मात्रा को कंट्रोल करता है, ठीक है। कई लोग को शुगर की बीमारी हो जाती है, मधुमेह की बीमारी हो जाती है, तो उन लोग को इंजेक्शन लगता है इंसुलिन का। देखिए हो क्यों? क्योंकि जो हमारे हमारा रक्त है उसमें शुगर कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। किसका? इंसुलिन का। और इंसुलिन कहाँ से बन रहा है? पेनक्रियास से, अग्नाशय से। अगर पेनक्रियास ना दिया रहे, ऑप्शन में अग्नाशय दिया रहे, तो कंफ्यूज नहीं होना भाई कि इसी पेनक्रियास पढ़े थे, ये अग्नाशय कहाँ से आ गया करके, दोनों सेम है। यहाँ तक क्लियर है? आगे बढ़े। अब ये तो इन सभी को पता ही होगा क्योंकि ये चीज पढ़ के आ गए हैं पिछले महीने, ठीक है। रक्ताल्पता, एनीमिया का रोग किससे होता है? लौह तत्व की कमी से, आयरन की कमी से एनीमिया हो रहा था, हाँ हो रहा था। गलघोटू किससे हो रहा था? आयोडीन की कमी से हो रहा था, ठीक है, आयोडीन की कमी से। और ये किसको प्रभावित कर रहा था? थायराइड ग्रंथि को, थायराइड ग्रंथि को प्रभावित कर रहा था ना, ठीक है। रतौंधी रोग किससे हो रहा था? विटामिन ए की कमी से। और विटामिन ए का प्रमुख स्रोत पपीता, ठीक है। बेरी बेरी किससे हो रहा था? विटामिन बी की कमी से। और ऑनलाइन वाले बताएंगे विटामिन बी का प्रमुख स्रोत कौन कौन सा, ये आप कमेंट करके बताएंगे मुझे, ठीक है। तो ए का दो, बी का तीन, सी का फोर और डी का वन। यहाँ से आप जोड़ी मिला लेंगे। पेपर में भी ऐसी किया करो, पहले यही जोड़ी मिला लिया करो, उसके बाद फिर ऑप्शन में खोजा करो। डायरेक्ट पहले ऑप्शन में मत जाया करो, उससे गड़बड़ हो जाता है, ठीक है।
अभी हमारे बायो का क्वेश्चन खत्म हो गया, अब केमिस्ट्री चालू करते हैं, ठीक। लोहे को जंग लगने से बचाने के लिए लोहे का, लोहे पर जिंक का परत चढ़ाने की क्रिया को क्या कहते हैं? देखो गैल्वेनाइजेशन, गैल्वेनीकरण, ठीक है, क्या बोलते हैं उसको? गैल्वेनाइजेशन, गैल्वेनीकरण। देखो लोहा रखा रखा जंग लग जाता है संक्षारण के कारण, ठीक है, तो उसको जंग लगने से बचाने के लिए उसके ऊपर में जिंक का परत चढ़ाते हैं। किसका? जिंक का। जिंक को शो करते हैं किससे? जेड एन से, ठीक है। तो ये जो जिंक चढ़ाने की प्रक्रिया होती है ना, उसको गैल्वेनाइजेशन बोलते हैं, या फिर बोल सकते हो गैल्वेनीकरण, ठीक है। क्या बोलते हैं उस प्रक्रिया को? गैल्वेनाइजेशन। निम्नलिखित में से कौन सा द्रव अधा द्रव्य अधातु है? ठीक है, मतलब अधातु तो है लेकिन वो कौन से फॉर्म में रहता है? लिक्विड फॉर्म में। तो वो कौन सा है? मरकरी, ब्रोमीन, जल या फिर अल्कोहल। अधातु बोला ना मैंने तो ब्रोमीन आएगा, लेकिन अगर वही पूछता कि धातु कौन सा है तो आता मरकरी, पारा, ठीक है। ऐसा कौन सा धातु है जो लिक्विड फॉर्म में रहता है तो क्या लोगे? मरकरी, पारा, ठीक है। लेकिन मैंने क्वेश्चन में क्या बोला था? अधातु, ठीक है, नॉन मेटल। तो नॉन मेटल में क्या आएगा? ब्रोमीन। ब्रोमीन एकमात्र ऐसा नॉन मेटल है जो द्रव्य अवस्था में रहता है, लिक्विड फॉर्म में रहता है, ठीक है। बाकी सब सॉलिड फॉर्म में रहेंगे। ब्रोमीन क्या रहता है? लिक्विड फॉर्म में रहता है। एसिड के साथ, एसिड के क्षार के साथ प्रक्रिया करने पर क्या प्राप्त होता है? ठीक है, जब एसिड और बेसिक दोनों का क्रिया कराएँगे तो हमको क्या मिलेगा? एस्टर, अल्कोहल, नमक या कोई नहीं। क्या मिलता है? नमक, लवण या और जल प्राप्त होता है। जैसे देख लो HCl, ये क्या हो गया? एसिड हो गया, ठीक है। ये क्या है? एसिड है। HCl acid है कि नहीं है? है। NaOH, ये क्या हो गया? बेस, ठीक, क्षार। तो ये एसिड, अम्ल और क्षार, अब इसका क्रिया कराते तो क्या बनेगा? Na और Cl मिलेगा, NaCl, यही है नमक, NaCl, सोडियम क्लोराइड नमक है, लवण है, ठीक है, और दो H और O, H2O। तो क्या मिलता है हमको जब अम्ल और क्षार की क्रिया कराते हैं तो? लवण और जल, ठीक है, लवण, नमक और जल प्राप्त होता है। कब? कब? जब अम्ल और अम्ल और क्षार का क्रिया करवाते हैं तब।
व्यवसायिक रूप से सोडियम बाइकार्बोनेट के रूप में जाना जाता है। सोडियम बाइकार्बोनेट के रूप में किसको जा, जाना जाता है? धोवन सोडा, बेकिंग सोडा या विरंजक चूर्ण या भारतीय सोडा? बेकिंग सोडा को, ठीक है। बेकिंग सोडा को सोडियम बाइकार्बोनेट के रूप में जाना जाता है। इसका फॉर्मूला होता है N A H C O three, ठीक है, N A H C O three. ये H केवल एक है इसीलिए सोडियम बाइकार्बोनेट लगता है। लेकिन इस धोवन सोडा का फॉर्मूला होता है N A two C O three into ten H two O. ये जो दस है वो क्या है? जल के अणु रहते हैं, इसमें दस जल के अणु मिक्स होते हैं किसमें? धोवन सोडा में। और इसको क्या बोलते हैं? Sodium carbonate. ये क्या था? Sodium bicarbonate. बाइकार्बोनेट क्या है? बेकिंग सोडा, ठीक है। बाई से याद रखना बेकिंग, ठीक। और जब सिर्फ सोडियम कार्बोनेट बोले तो सोडियम कार्बोनेट क्या है? धोवन, धोवन सोडा, कपड़ा धोने का जो निरमा आता है ना वही, ठीक है। और उसका formula N A two C O three into ten H two O. और विरंजक चूर्ण, विरंजक चूर्ण मतलब ब्लीचिंग पाउडर, और इसका फॉर्मूला आप लोग कमेंट करके बताना, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में जो भी पहले आंसर देगा, हाँ आप लोग अभी बता सकते हो, ऑनलाइन वाले कमेंट करके बताएंगे। बताओ बताओ सी, ठीक है, क्लास के बाद बताती हूँ, नहीं तो ऑनलाइन वाले सुनेंगे फिर उसी को कमेंट करके बताएंगे। जो भी पहला आंसर देगा उसका नाम मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने इलेक्ट्रॉन की खोज की? किसने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी? जे जे थॉम्सन ने। किसने की थी इलेक्ट्रॉन की खोज? जे जे थॉम्सन ने। रदरफोर्ड ने क्या किया था? हाँ, नाभिक, जो परमाणु में जो नाभिक रहता है ना, न्यूक्लियर, उसकी खोज की थी। और उन्होंने बताया था कि नाभिक के अंदर क्या होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है और इलेक्ट्रॉन उसके बाह्य कक्षा में चक्कर लगाते रहते हैं। किसने बताया था? रदरफोर्ड ने। किसने बताया था? रदरफोर्ड ने। जेम्स चैडविक, जेम्स चैडविक ने किसकी खोज की थी? न्यूट्रॉन। चैडविक ने किसकी खोज की थी? न्यूट्रॉन की, ठीक है। जेम्स चैडविक ने किसकी खोज की थी? न्यूट्रॉन। और गोल्डस्टीन का नाम आता है, और इसने खोज की थी गोल्डस्टीन ने प्रोटॉन की। तो इलेक्ट्रॉन का जे जे थॉम्सन, प्रोटॉन का गोल्डस्टीन, ठीक है, न्यूट्रॉन का जेम्स चैडविक। तो तीनों का नाम याद रखेंगे आप लोग, रिपीट करो, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। इतने सारे लोग हो फिर भी आवाज नहीं आता है।
देखते हैं, सोलवा प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण है? किसका किसका? कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण है। कार्बन मोनोऑक्साइड को लिखते हैं सीओ और हाइड्रोजन। इसका मिश्रण क्या है? कोयला गैस, उत्पादक गैस, वाटर गैस या गोबर गैस? बताओ सीओ और एच के मिश्रण को क्या बोलते हैं? वाटर गैस बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? वाटर गैस। ये बहुत सारे परीक्षाओं में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है? कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन के मिश्रण को क्या बोलते हैं? तो वाटर गैस बोलते हैं। ये कैसे मिलता है? जब एकदम 1200 डिग्री सेल्सियस पर गर्म कार्बन पर जब पानी छिड़का जाता है ना, जल का छिड़काव किया जाता है, तब हमको वाटर गैस या भाप अंगारा गैस मिलता है, ठीक है? सीओ और H2 बनेगा, C plus H two O, C O और H2, यही क्या है? वाटर गैस है या भाप अंगार गैस भी बोला जाता है इसको। और एक याद रखना, कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस N2, उसमें हाइड्रोजन था, इसमें नाइट्रोजन है, इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलते हैं प्रोड्यूसिंग गैस, प्रोड्यूसिंग गैस। निम्नलिखित में से किसका उपयोग पटाखों में किया जाता है? ठीक है, सोडियम, कैल्शियम, सल्फर या फास्फोरस। तो पटाखों में किसका यूज किया जाता है? फास्फोरस। और जब माची की, माचिस की जो तीली रहती है उसके, उसमें भी किसका यूज? फास्फोरस का। तो अब दिवाली में जब पटाखा फोड़ोगे ना, खोल के देख लेना पटाखे को, फास्फोरस है कि नहीं, उसके बाद जला के देख लेना, ठीक है? नहीं तो जलने के बाद भी वो अंदर बचा रहता है, तो वो क्या रहता है? फास्फोरस। तो जिसको देखना रहेगा फास्फोरस कैसा है, कैसा दिखता है, देख लेना भाई पटाखे को। मेंडलीफ की आवर्त नियम के अनुसार तत्वों के गुणधर्म किसके आवर्ती फलन होते हैं? ये किसके अनुसार पूछ रहा है? मेंडलीफ के। परमाणु आयतन, परमाणु घनत्व, परमाणु द्रव्यमान या परमाणु संख्या। मेंडलीफ का आवर्त सारणी किस पर बेस था? परमाणु द्रव्यमान पर था। परमाणु भार, परमाणु द्रव्यमान पर बेस्ड था। कौन सा? मेंडलीफ का आवर्त सारणी नियम। लेकिन जो हम लोग आधुनिक आवर्त सारणी नियम पढ़ते हैं वो किस पर बेस्ड रहता है? परमाणु संख्या पर। मेंडलीफ वाला परमाणु द्रव्यमान और आधुनिक वाला परमाणु संख्या। किस पर? परमाणु संख्या पर, ठीक है, याद रहेगा। मेंडलीफ वाला क्या है? द्रव्यमान वाला है, मास वाला है, ठीक है, एटम मास। और ये क्या है? एटम नंबर, आधुनिक आवर्त सारणी।
लाल चींटी में कौन सा अम्ल पाया जाता है? मतलब जब लाल चींटी डंक मारती है ना तो कौन सा एसिड छोड़ती है? फॉर्मिक अम्ल। कौन सा अम्ल? फॉर्मिक अम्ल। जब चींटी काटती है तो कौन सा अम्ल छोड़ती है? फॉर्मिक अम्ल। इसी कारण से वहां पर हमको क्या होता है? जलन होता है, ठीक है। अब देखो सिट्रिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल किसमें किसमें पाया जाता है? नींबू में, संतरा में, ठीक है, सिरका में, सिरका, नींबू और संतरा, इन सब में क्या मिलेगा? सिट्रिक अम्ल। लाल चींटी के डंक में क्या मिल रहा था? फॉर्मिक अम्ल। अब एक मैलिक अम्ल है, मैलिक अम्ल किसमें पाया जाता है? सेब में, सेब में, ठीक है, सेब, अंगूर, केला, इन सब में क्या मिलता है? मैलिक अम्ल मिलता है। अब एक कौन सा है? एक टार्टरिक अम्ल है। जो इमली रहता है ना, इमली में कौन सा अम्ल मिलता है? टार्टरिक अम्ल। अब तो आप जो भी खाओगे पियोगे तो समझ जाना उसमें कौन सा अम्ल है, ठीक है। तो नींबू संतरा में कौन सा अम्ल? सिट्रिक अम्ल। कौन सा अम्ल? कौन सा अम्ल? मैलिक अम्ल किसमें? टार्टरिक अम्ल किसमें? ठीक है, फॉर्मिक अम्ल किसमें? अब चींटी काटेगा ना तो बोलना कि ये फॉर्मिक एसिड छोड़ दे इसीलिए जलन हो रहे करके, ठीक है। उसको मारना मत बेचारे को, अब उसकी गलती नहीं है, ठीक। चिप्स के पैकेट में कौन सा गैस भरा रहता है? रोज खाते रहते हो ना, कुरकुरे, लेस और क्या, टेस्टी, हाँ टेस्टी, ठीक है। क्या भरा रहता है? कौन सा गैस? नाइट्रोजन गैस। वो क्या करता है, जो खाद्य पदार्थ रहते हैं उसको खराब होने से बचाता है लंबे समय तक। फिर उसको क्या करते हैं, स्टोर करके हम लोग क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं। तो अब अगर पैकेट फाड़ोगे तो जो ज्यादातर रहता है वो गैस ही रहता है, मटेरियल तो बहुत थोड़ा सा रहता है उसके अंदर, है कि नहीं। पैकेट कितना बड़ा दिखता है, इतना बड़ा, मटेरियल कितना सा रहता है, इतू सा। बाकी सब में क्या रहता है, गैस। कौन सा गैस? Nitrogen gas. दुकान वाले को बोलना नाइट्रोजन गैस थोड़ा कम रखा करो, मटेरियल ज्यादा रखा करो, ठीक है। अब रुचि को केवल और केवल नाइट्रोजन गैस वाला पैकेट देंगे, ठीक है, है ना। अब देखो केमिस्ट्री खत्म, अब हम लोग का क्या चालू हो गया, फिजिक्स चालू हो गया। तो बायो और केमिस्ट्री का क्वेश्चन क्लियर है। एक क्वेश्चन के अंदर ही हम लोगों ने बहुत सारा क्वेश्चन सॉल्व किया उसके ऑप्शन के थ्रू। तो टॉप थर्टी, बस टॉप थर्टी नहीं है भाई, उसमें और भी क्वेश्चन ऐड ऑन है। अब प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? किसकी इकाई है? कहां से कहां तक दूरी नापने के लिए प्रकाश वर्ष का यूज किया जाता है?
हाँ हाँ, एक प्र, एक प्रकाश किरण द्वारा एक वर्ष में जितनी दूरी तय की जाती है उसको बोलते हैं प्रकाश वर्ष। जैसे सूर्य से पृथ्वी तक की दूरी उसको नापेंगे किसमें? प्रकाश वर्ष में। या पृथ्वी से अन्य ग्रह की दूरी को किसमें नापेंगे? प्रकाश वर्ष में। किसमें नापेंगे? प्रकाश वर्ष में। धारा को किससे मेजर करते हैं? धारा करंट को एम्पियर में, ठीक है। किसमें मेजर करते हैं, किसके द्वारा मेजर करते हैं? अमीटर से। किसके द्वारा? अमीटर। किसके द्वारा? अब इसका आंसर तो आप लोग बताएंगे, कल क्लास में हुआ था। किस दृष्टि दोष में निकट की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है? निकट दृष्टि दोष में ना, किसमें? निकट दृष्टि दोष में क्या होता था? पास का क्लियर दिखता था, दूर का नहीं दिखता था। कल मैंने बताया था ना, जस्ट अपने नाम के अपोजिट है। नाम से लग रहा है कि हम लोग को पास का नहीं दिख रहा होगा, निकट दृष्टि दोष मतलब पास की नजर खराब होगा, नाम पढ़ के ऐसा लगता है, बट क्या पूछ रहा है वो? निकट की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, और निकट दृष्टि दोष में ही निकट का क्लियर दिखाई देता है और दूर का क्लियर नहीं दिखाई देता। और मैंने क्या बताया था, इसके लिए कौन से लेंस का यूज करते हैं, कैसे याद किया था इसको? हाँ, मायोपिया। इसको और दूसरा नाम क्या है? मायोपिया। और वहां हमेशा क्या चाहिए रहती है हमको? पास में, इसीलिए क्या बोलते रहते हैं? हम्म, अब बताओ दूरदृष्टि दोष में क्या होता है? हाँ, दूर की क्लियर दिखाई देगी, पास की क्लियर नहीं दिखाई देती है, तो वो क्या होता है? दूरदृष्टि दोष होता है। इसको दूर करने के लिए कौन सा लेंस? उत्तल लेंस। कौन सा लेंस? और एक तो पढ़े थे जरा दृष्टि दोष, जिसमें ना पास का दिख रहा है ना, फिर उसको दूर करने के लिए कौन सा लेंस? द्विपक्षीय लेंस, इसको बाइफोकल लेंस भी बोलते हैं। फिर एक क्या था? दृष्टि वैषम्य था, है ना, एस्टिग्मेटिज्म, जिसमें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन में हम लोग को स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं दे रहा था, तो वो क्या था? दृष्टि वैषम्य था। और उसको दूर करने के लिए कौन सा? बेलनाकार लेंस, ठीक है, सिलेंड्रिकल लेंस। और एक कौन सी बीमारी थी? वर्णांधता, कलर ब्लाइंडनेस। कलर ब्लाइंडनेस जब होता है तो आदमी कौन से रंगों में फर्क नहीं कर पाता, और लाल, हरा और लाल, ये भी पढ़ा चुकी हूँ, तो इसका भी आंसर आप ही लोग बताएंगे। मोटर कार की हेडलाइट में किसका प्रयोग होता है? मोटर कार की हेडलाइट में अवतल दर्पण, कॉन्केव मिरर। क्यों? फोकस करता है। टॉर्च में कौन सा दर्पण? अवतल दर्पण। लेकिन साइड मिरर में कौन सा दर्पण? उत्तल दर्पण। डॉक्टर द्वारा जांच किया जा, जब जांच किया जाता है तो कान नाक का अवतल, अवतल दर्पण।
नाभिक में कौन सा कण उपस्थित होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ऑप्शन डी। ठीक है, इसमें ऑप्शन डी सही आंसर होगा। जो नाभिक रहता है उसमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन क्या रहते हैं? दोनों मौजूद रहते हैं। ठीक है, ये किसी भी एटम का क्या है? न्यूक्लियर है, मतलब नाभिक है। इसके अंदर में कौन सा? एक न्यूट्रॉन और प्रोटॉन दोनों उपस्थित रहेंगे। प्रोटॉन क्या होता है? धनावेशित होता है। न्यूट्रॉन उदासीन होता है। इलेक्ट्रॉन क्या होता है? ऋणावेशित होता है। और इलेक्ट्रॉन जो है वो बाहर कक्षा में क्या करते रहता है? चक्कर लगाते रहता है। ठीक है, ऐसे बाहर कक्षा में इलेक्ट्रॉन जो है नाभिक के बाहर क्या करते रहता है? चक्कर लगाते रहता है। ये कौन बताया ये ऐसा है करके? मैं तो अच्छा, मैं नहीं बताई अभी। हाँ, तो मैंने तो सिद्धांत किसने दिया था पूछा ही नहीं। ठीक है, यदि प्रकाश किरणें सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो क्या होता है? ये क्या हो गया हम लोग का? नॉर्मल अभिलंब। अब ये सघन माध्यम है और ये कौन सा माध्यम है? विरल माध्यम है। कौन सा माध्यम है? अब कौन सा किरण आएगा इधर से? आपतित किरण। ठीक है, कौन सा किरण आया? अब सघन से विरल में प्रवेश करेगा तो क्या होगा? ये, ये अभिलंब है तो पास आना चाहिए था, लेकिन हट किधर जाता है? हट किधर जाएगा? दूर हट जाएगा। ठीक है, दूर हटा। और ये कौन सा किरण? अपवर्तित किरण। कौन सा किरण? अपवर्तित किरण। अपवर्तित किरण और अभिलंब के बीच बना कौन? अपवर्तन कोण। आपतित किरण और अभिलंब के बीच बना कौन? आपतन कोण। जस्ट अगर अपोजिट होता, विरल माध्यम से सघन में प्रवेश करता तो क्या होता? अभिलंब की ओर झुक जाता है ना। ट्रिक याद था कल का? ठीक। अब अपवर्तन के दोनों नियम भी बता दो भाई, रिवीजन हो जाएगा। हम्म, पूर्ण आंतरिक परावर्तन है वो, एक निश्चित अनुपात में होता है। इसी को दूसरे माध्यम के सापेक्ष पहले माध्यम का अपवर्तनांक कहते हैं। म्यू बराबर sine I by sine R. अब देखो, चुंबकीय क्षेत्र रेखा किस ध्रुव से निकलता है? उत्तरी ध्रुव से, किसी भी ध्रुव से निकलता है या दक्षिणी ध्रुव से, या इनमें से कोई नहीं? क्या बत, बताओ।
नॉर्थ पोल से, ठीक है। मान लेते हैं ये क्या है, एक चुंबक है। अब यहाँ से चुंबकीय रेखा निकलेगा, ये कौन सा हो गया? नॉर्थ पोल, उत्तरी ध्रुव। ये कौन सा हो गया? साउथ पोल। तो जो चुंबकीय रेखा है वो हमेशा उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर गमन करता है, ठीक है। ये एरो लगाना तभी पता चलेगा किधर से किधर जा रहा है, ठीक है। ये हो गया, जस्ट अपोजिट भी कर सकते हो ऐसे। समझ में आया? तो चुंबकीय रेखा किधर से किधर गमन कर रही है? उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर। किधर से निकल रही है? उत्तरी ध्रुव से, ठीक है, नॉर्थ पोल से। नॉर्थ नॉर्थ पोल से कहाँ जा रही है वो? साउथ पोल में। बताओ, सजातीय ध्रुव एक दूसरे को क्या करते हैं? प्रतिकर्षित करते हैं, ठीक है। अब जब एन एन को साथ में रखेंगे तो वो क्या हो जाएगा? फेंका। जैसे चुंबक रहता है, कभी कभी हम लोग अपोजिट साइड को जोड़ने का प्रयास करते हैं, लेकिन वो क्या एकदम रोकता है ना, तो क्या होता है उसमें विकर्षण होता है, ठीक है। सजातीय ध्रुव आपस में एक दूसरे को विकर्षित करते हैं और अपोजिट वाला आकर्षित करते हैं। किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है? काला, ठीक है। अंतरिक्ष यात्री को कैसा प्रतीत होता है? काला। अब कारण भी बताओ, काला करके बता तो दिए। वहां ना तो एटमॉस्फेयर रहता है ना ही लाइट रहता है, ठीक है। तो प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता, इसीलिए उनको क्या दिखता है? काला दिखता है। और हम लोग को नीला क्यों दिखाई देता है? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, ठीक है। विभिन्न वायुमंडल है हमारे पृथ्वी के ऊपर में, है कि नहीं है? वायुमंडल है ना, तो प्रकाश का क्या होता है? प्रकीर्णन होता है। इसी कारण से हमको क्या दिखाई देता है? आसमान नीला। लेकिन जब अंतरिक्ष वाले लोग तो वायुमंडल से ऊपर में होते हैं ना, अब वहां तो कोई वायुमंडल नहीं है, तो वो लोग जब देखेंगे तो उनको कैसे दिखाई देगा? काला। विद्युत मोटर परिवर्तित करता है। मोटर कैसे में, कैसे ऊर्जा में परिवर्तित होगा बताओ? मोटर, हाँ बहुत अच्छा बता रहे थे आप लोग, है ना। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में करेगा ना भाई, है ना। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में करोगे तभी तो मोटर चलेगा। आप लोग तो अपोजिट बता रहे थे, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, तो जनरेटर करता है ना, ठीक है ना। जनरेटर क्या काम करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। मोटर जस्ट उसका अपोजिट है, यांत्रिक को ए, मतलब विद्युत को यांत्रिक में। मोटर क्या करेगा? मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में।
ठीक, अरे सॉरी, जनरेटर क्या करेगा? मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और ये मोटर इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में। अब रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? बैटरी, बैटरी या फिर सेल, ठीक है। अब सेल बताई तो वो वाले सेल में मत जाना, कोशिका वाले सेल में मत जाना, ये वाला सेल है जो आप रिमोट में लगाते हो ना, रिमोट वगैरह में। तो जो रासायनिक ऊर्जा को किसमें चेंज कर रहा है? विद्युत ऊर्जा में। उसके अंदर रासायनिक पदार्थ ही भरे होते हैं, बैटरी के अंदर भरे होते हैं कि नहीं, ठीक है। और वो किससे, किसमें परिवर्तित करता है? फिर उसको विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। कौन? बैटरी। अब चलो तो बताओ, चलो बताओ, मोटर क्या काम करता है? अरे मोटर क्या काम करा? इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, ठीक है। अब जनरेटर क्या काम कर रहा है? मैकेनिकल को, ठीक है। अब बैटरी क्या काम कर रहा है? केमिकल ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। यहाँ तक ठीक है। अब यहाँ जोड़ी मिलाना है, ठीक। हमारे हमारे Yogendra Sahu Classes चैनल में ऐसे ही back to back video MCQ वाले आने वाले हैं, तो अभी तक जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि एमसीक्यू वीडियो आपको आगामी परीक्षा में बहुत ही फायदा देगा। हम लोग को थ्योरी याद रहे ना रहे, लेकिन वो जो एक लाइन वाला पढ़े रहते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन, वो हमेशा याद रह जाता है। इसीलिए एमसीक्यू वीडियो आप बिल्कुल देखिए, आपका फायदा इसी में है, ठीक है। अब देखो शक्ति इधर दिया है एक भौतिक राशि और उधर उसको मापन की इकाई, उसको कैसे मेजर करते हैं? शक्ति को किसमें मेजर करते हैं? वॉट में, ठीक है। पावर को कैसे मेजर करेंगे? वॉट में। ताप को, टेम्परेचर को कैलोरी में, ताप को, बल को, बल को न्यूटन में, ठीक है। तो तीन, तीन एक दो, ऑप्शन एक, ऑप्शन डी है। अरे लास्ट क्वेश्चन, रॉकेट इंजन का कार्य सिद्धांत किस पर आधारित है? रॉकेट इंजन का कार्य सिद्धांत किस पर आधारित है? न्यूटन की गति के पहले नियम से, दूसरे नियम पे, तीसरे नियम पे, ये ऊर्जा संरक्षण के नियम पे? बताओ।
तीसरे नियम पे, ठीक है। न्यूटन की गति के तीसरे नियम पर रॉकेट का सिद्धांत आधारित है। तो न्यूटन की गति का तीसरा नियम है क्या, पहले ये जान लेते हैं, ठीक है। जितना क्रिया बल लगाया जाता है उतना ही क्या मिलता है हमको, प्रतिक्रिया बल, ठीक है। जितना क्रिया बल लगाएंगे उतना क्या मिलेगा, प्रतिक्रिया बल। तो उसी के सिद्धांत पर क्या काम करता है, रॉकेट, ठीक है। भेजने के लिए पहले नीचे प्रेशर देगा, तभी तो नीचे से वापस प्रतिक्रिया लगेगा तो वो ऊपर पहुंच जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, गति का तीसरा नियम। और जब बंदूक चलाते हैं तो पीछे की ओर धक्का लगता है। अब आप लोग नहीं चलाए हो ना, इसीलिए बस ऐसे ऐसे कर रहे हो। मेला वाला चलाए? हाँ, अभी ये लोग सब दुर्गा मेला घूम के आए हैं ना, चला के आए हैं लोग, ठीक है। तो उसमें भी पीछे की ओर धक्का लगता है, ट्रिगर दबाने से जब गोली आगे बढ़ती है तो जो बंदूक चलाने वाला रहता है उसको पीछे की ओर धक्का लगता है, तो वो भी किसके कारण, गति के तीसरे नियम के कारण। पहला नियम क्या है, गति का पहला नियम क्या है, अगर वस्तु विरामावस्था में है तो विरामावस्था में रहेगी, अगर वस्तु गतिशील है तो गतिशील अवस्था में रहेगी, जब तक उस पर कोई बाह्य बल ना लगा दिया जाए, ठीक है। वस्तु मतलब स्थिर है तो स्थिर ही रहेगा, वो कुर्सी हिल सकेगा जब तक मैं उसको जाके ना हिलाऊं, बल ना लगाऊं उस पर, नहीं। तो इसी कारण से जैसे कि जब बस एकदम स्टेबल रहता है, बैठे रहते हैं यात्री, तो अगर अचानक से चालू होता है तो वो पीछे की ओर धक्का खाते हैं। तो वो क्या है, गति के पहले नियम का उदाहरण है। अब दूसरे नियम का उदाहरण मैं बता रही हूँ, नियम आप लोग बताना। आ, क्रिकेट देख रहे हो, अभी मैच चल रहा है वर्ल्ड कप, तो कैच लेने के लिए हाथ ऐसे पीछे करता है, तो दूसरे नियम के तहत। और दूसरा नियम क्या है ये आप लोग बताएंगे, आप, आप लोग कमेंट करके बताएंगे। वर्ल्ड कप देखिए अच्छी बात है, बट अभी अगले संडे को क्या है, सहकारिता का एग्जाम है, तो एग्जाम पहले, मैच बाद में, ठीक है। मैच का सिर्फ स्कोर देख लेना, पूरा मैच मत देखते बैठे रहना। और गति के दूसरे नियम को कमेंट करके बताना। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, जिन्हों जो भी पहला आंसर देगा उसके नाम के साथ। धन्यवाद।